देश का गौरव तभी आगे बढ़ता है जब bihar का गौरव को गले लगाते हैं कि bihar के गौरव के साथ साथ देश का गौरव है, और आप bihar को और बिहारियों को अपमानित करने का काम करते हैं। महाराष्ट्र में रह रहे बिहारी मजदूर, श्रमिक मजदूर, गरीब मजदूर, जो भी वहाँ पे उद्योगपति, बिजनेसमैन है, किसी पे आँच आया तो Yuva Bihar Sena कभी भी बर्दाश्त नहीं करेगी। किसी भी बिहारी पे, किसी भी बिहारी युवा पे अगर जरा भी खरोच हुआ, Yuva Bihar Sena कदापि बर्दाश्त नहीं करेगा और मुंह तोड़ जवाब देने का काम करेगा। देखिए, जो महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना के प्रमुख हैं Raj Thackeray, वो आए दिन बिहारी मजदूर, गरीब मजदूर, श्रमिक मजदूर, bihar के नेताओं पर आग उगलते रहते हैं और महाराष्ट्र से भगाने की बात करते रहते हैं। यानी यूं कहें कि वो ओछी राजनीति, गंदी राजनीति कर महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री बनना चाहते हैं और देश के प्रधानमंत्री बनना चाहते हैं, पर यह असंभव है। Yuva Bihar Sena के राष्ट्रीय अध्यक्ष इंजीनियर Raj Kumar Paswan Raj Thackeray को हिदायत करना चाहता है और उसे बता देना चाहता है कि आप ये मत भूलो कि महाराष्ट्र इस देश का हिस्सा है और महाराष्ट्र आपकी घर की प्रॉपर्टी नहीं है। Raj Thackeray साहब, आप ये भी मत भूलो कि भारत के संविधान अनुच्छेद 14 और अनुच्छेद 19 और उन्नीस सौ, अनुच्छेद 26-27 में ये प्रावधान है कि कोई, कोई भी किसी भी राज्य में जाकर के रह सकता है, आंदोलन कर सकता है और अपना जीविका पालन कर सकता है। अनुच्छेद 14 में समानता का अधिकार, रोजी रोजी, रोजी रोजगार कमाने का अधिकार, उसको आप नहीं छीन सकते। दूसरी चीज है कि आप, आप शायद ये भूल चुके हैं कि आपके चाचा बाला साहब ठाकरे का इतिहास, पुरखों का इतिहास bihar के भोजपुर से मिलता है और उन्होंने जब तक बाला साहब यानी शिवसेना के प्रमुख बाला साहब ठाकरे जब तक राजनीति किया और पीक टाइम पे भी थे, तो वो बिहारियों को अपमानित करने का काम नहीं किया, बिहारियों को भगाने का काम नहीं किया। और आप इस तरह से बात करते हैं। आपको ये भी पता होना चाहिए कि देश का गौरव तभी आगे बढ़ता है जब bihar का गौरव को गले लगाते हैं। यानी यूं कहें कि bihar के गौरव के साथ साथ देश का गौरव है, और आप bihar को और बिहारियों को अपमानित करने का काम करते हैं। महाराष्ट्र में रह रहे बिहारी मजदूर, श्रमिक मजदूर, गरीब मजदूर और bihar फिल्मी दुनिया में रहने वाले हमारे bihar के एक्टर्स लोग और जो भी वहाँ पे उद्योगपति बिजनेसमैन है, किसी पे आँच आया तो Yuva Bihar Sena कभी भी बर्दाश्त नहीं करेगी। और आपको ये भी बता देना चाहता है कि Yuva Bihar Sena देश के किसी हिस्से में कहीं भी रह रहा हो और आप जैसे नेता अगर उसे प्रताड़ित करने का काम करेगा, उसे भगाने की बात कहेगा, तो Yuva Bihar Sena जो नेता जिस स्टाइल में बोलेगा उसी स्टाइल में मुंह तोड़ जवाब देने का काम करेगा। ये Yuva Bihar Sena है। और पूरे भारतवर्ष के जो बिहारी युवा हैं, जो श्रमिक युवा हैं, जो साथी लोग हैं, गरीब मजदूर हैं, वो लोग को आह्वान करता है Yuva Bihar Sena कि आओ Yuva Bihar Sena के साथ जुड़ करके एक bihar को नवनिर्माण करें, जहां हर एक हाथ को रोजगार, जहां पे हर एक को रोटी, और यानी कि यूं कहें कि bihar से बेरोजगारी मुक्त bihar बनाना है, शिक्षा युक्त bihar बनाना है, रोजगार युक्त bihar बनाना है, उद्योग युक्त bihar बनाना है और ये उच्च कोटि का शिक्षा व्यवस्था लाना है, स्वास्थ्य व्यवस्था लाना है और किसान किसानी के लिए यानी कि खेत बचाओ किसान बचाओ, इस योजना के तहत bihar को समृद्ध बनाना है, उन्नत क्षेत्र बनाना है। और जितने भी बंद पड़े उद्योग धंधे हैं, हम सब युवा मिल करके और उस उद्योग धन उद्योग को पुनः चालू करवाएंगे। वहाँ जो ताला लगा हुआ उस ताला को तोड़ करके अब bihar के ये 80% युवा जो बाहर जाते हैं कमाने, वो सभी युवा लोग bihar में, यानी कि जहाँ जिसका घर वहीं मिले रोजगार, ये है। और ऐसे ऐसे Raj Thackeray और शिवसेना और महाराष्ट्र और अल्पेश ठाकरे जैसे लोगों से bihar के मजदूर डरने वाला नहीं है, bihar का बेटा डरने वाला नहीं है। उन लोगों को मैं बता देना चाहता हूँ कि किसी भी बिहारी पे, किसी भी बिहारी युवा पे अगर जरा भी खरोच हुआ तो Yuva Bihar Sena कदापि बर्दाश्त नहीं करेगा और मुंह तोड़ जवाब देने का।